आप देख रहे हैं मीडिया वीजन न्यूज चैनल हमारे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब करें हिमाजल के पाड़ी लाकों में इन दिनों बारिश आते ही गुच्छी निकालने का करम जारी हो गया है माननेता है कि बारिश के साथ जितने अधिक बादलों की गर्जना होती है उतना ही अधिक मात्र में गुच्छी निकलती है गुच्छीों के सीजन में ग्रामिन छेत्र के लोग इन्हें जंगलों से इकठा करते हैं प्राकर्तिक रूप से जंगलों में उगने वाली गुच्छी जहां बजार में बहुत ही महंगे दामों में बिक्ती है वहीं पांस सितारा होटलों में भी गुच्छी के अच्छी मांग रहती है किन्न और चिले में इन दिनों ग्रामिन गुच्छी की तलाश में जंगल में निकल जाते हैं मीडिया विजन से बाचित करते हुए ग्रामिनों ने बताया कि बर्तमान में बजार में गुच्छी की कीमत आठ से लेकर 18,000 रुपे प्रति किलो है ओषदिय गुणों से भरपूर गुच्छी को स्थानी लोकई तरह की बिमारियों में दवाई की तरह भी इस्तेमाल करते हैं आती है तो इसकी किमत जो है अगर बेचना चाहे तो 8000 से 18000 तक है मगर गुच्छी एक किलो बनाने में भी बहुत टाइम लगता है क्योंकि एक किलो में गुच्छी बहुत जादी आती है सुके इसका वेड जो हलका हो जाता है तो जैसे अपने लोकल द्वाई के लिए जो है गुच्छी जी जैसे हम सुका के रखेंगे किसी को मतलब नमूनिया जैसा होगा या बुखार जैसा होगा तो एंटी में अचानकी त्यार हो जाती है प्रदेश के अधिक उचाई वाले छेत्रों में बारिश के बाद गुच्छियों का सीजन शुरू हो जाता है और ग्रामने छेत्रों के लोग कड़ी मशक्कत के बाद इन्हें जंगलों से निकालते हैं इसके बाद इसे सुखाया जाता है फिर ओशिद्य रूप में बजार में बेचा जाता है जिससे लोगों के बहतर आमदनी हो जाती है पीछी का सीजन शुरू है पीछी के सुखे के वस्ची तवा गुच्छियां कम निकल रही थी अब दो दिन पहले बारश आने से अब लगता है कि गुच्छी हमारे को ठीक मिलेगी सारे उसमें सब गावारे हमारे जाते हैं सुबा जंगल में गुच्छी डोंड ले और पर हमारे जंगल में जाते हैं तो अब लेखने है कि जंगलों में मिलने वाली गुच्छी और शिल्या गुनों से भरपूर है उसे सुखा कर देश और बिदेश में बेजा जाता है जिससे लोगों की बहतर आमदनी बन जाती है और उस संग की आर्थिक हालत में भी काफी ब पदलाब हो जाता है